हमें तरस आता है, रोज डिबेट करते हैं आपके साथ, आपके मुल्क में पैसे है नहीं, वहाँ इम्रान खान ने कहा है कि का का है विस्कूट और चाय भी नहीं पी आ है अगर अभी टोटी बंद करते हैं तो वहाँ पानी आना बंद हो जाएगा पाकिस्तान में, इतनी चिंता ना करो बहन भारत की डिबेट्स में कई बार पाकिस्तान की बेविकेस्ट शामिल हो जाते हैं तब इस डिबेट का महौल इंडिया वसेज पाकिस्तान का हो जाता है अब तक तो हमने संबित पात्रा को विपक्षी नेताओं के साथ लड़ते हुए या उनक्या मजाग बनाते हुए देखा है जिसके बाब संबित में केबिसी की तरह पाकिस्तानी पत्रकार से सवाल किये और काफी मजाग भी उड़ाया इसलिए आपने 370 को एब्रोगेट किया है मोना जी आप टेस्ट का टाइम हो गया है आज का क्वेस्चिन पेपर नहीं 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 होगा होगा है तारिक पीरजादा को फोन करके पूछ सकती है आप इंडिया के लिए पाकिस्तानी यो टाइम स्कार्ट नहीं आप तो कौन बने का करोरपती भी आप तो आपको आवश्यक्ता चंद पैसों का हम दे देंगे आपके मुल्क में पैसे है नहीं वहां इम्रान खान ने कर आ है कि क्या कर देंगे बातों पर करारा जवाब देना शुरू कर दिया पर पानी हम आपको पिला देंगे बहन आप हमारी पानी की चिंता मत करें लिए अगर अभी टोटी बंद करते हैं तो वहां पानी आना बंद हो जाएगा पाकिस्तान में इतनी चिंता ना करो बहन वैसे देखिया आपका तो मैं बड़ा सम्मान करता हूं आप एक मात्र पाक पर पाकिस्तान के करतूतों को रिप्ले करके देखिया पाकिस्तान कर क्या रहा है सतर सालों से खाली चूरा और खंजर भोकने में लगा हुआ है पीट में सतर सालों से आतंगवादियों को भेजने में लगा हुआ है सतर सालों से एलो सी पे किस प्रकार से आतंगवाद के ही मुद्धे पर ABP News पर भी डिबेट हुई, इस डिबेट में संबत पात्रा की बोलने की जब बारी आई तब संबत ने पाकिस्तानी गेस्ट के बारे में टिपनी की, जिसके बाद उसका मजाग भी उड़ाया होगा भविष्य में तो आप लोग उसमें करीगा अभी मेरे में छोड़ दीजे मैं डील करूंगा एक फोटो है एक फोटो है बहुत पुरानी फोटो है मैं डालूंगा इस ट्विटर में यह जब 71 में युद्ध हुआ था तो यह उस समय साथ पानी वानी लाता था उनके पा पानी ला रहा था इसको पकल दिया था उसका लुंगी पहल के पकल दिया था और जो पिटाई इसकी हुई की सर के उपर जूतों से तबसे इसके बाल नहीं हो गये है यह यहीं राकिकत है इसा आद्मी को मत बुलाया करो पार इस डिबेट में जब संबित पात्रा ने टिप करूंगा कि देखे हमारे हिंदी में कहावत है बाप निमारी मेंध की बेटा तिरंदाज अब देखे इमरान खान तो कल के भाशन के बाद हॉस्पिटल में एडमिट हो गया है ब्लड प्रेशर बढ़ गया है हाल खराब है उनका और यह आए बच्चे दोनों यहां पर भी तिरंदाजी करने के लिए कि हिंदू ऐसा है भारत वैसा है और हम इनको बैठके सुन रहे हैं अरे अमीज भाई इनके आवाज बंद करो इन बच्चों की आवाज बंद करो यह क्या अल्ला मचा रहे हैं पिता जी तो एडमिट है हॉस्पिटल में कल से भाशन सुनने के बा पाकिस्तान के मुद्ध पर न्यूजे टीम पर डिबेट हुई इस डिबेट में संबत ने पाकिस्तान की हरकतों पर टिपनी करनी शुरू कर दी जिसके बाद पाकिस्तानी गैस्ट पीच में बोलते दिखे पर संबत ने उनको चुप करवा दिया संब्ध बताओ कमर चीमा तो जिहादी बच्चा है यह तो फुद्ध मैं थी ना एक और चीज बहुत कि यह दैश्ट गर्दी इंडिया से स्पांशर होती है वो आपने नहीं बताया आपने आदी बाद बताई है अरे बच्चे जी ऐसे बत गुसाते बच्चे जी अशने ऐ आप बताएब खुद इनके राश्टरपती बोल रहे हैं, इनके प्रीमियर बोल रहे हैं, कि हमारे सरकारे जो थी हमसे पहले ये सारी जूटे थी, ये सब जाके जूट बोलती थी हमने आतन्मबाद के खिछारफ लड़ रहे हैं, हमने आतन्मद के लिए बहुत सारे rules and regulations पुरोरीपोर्ट, पुन्जाप्रुडेटीव